हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के करंट अफेयर एनालिसिस लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके प्रीलिम्स, मेंस एंड इंटरव्यू को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC, स्टेट पीसीएस एग्जाम्स के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहाँ जाना है, लिंक में ज्वाइन करना है चैनल डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। Life must be understood backward but it must be lived forward, यानी कि आपको अपनी पिछली गलतियों से सीखना है। आपकी पास्ट लाइफ में जो मिस्टेक्स हुई हैं या प्रिपरेशन में जो पास्ट ईयर्स में या पास्ट मंथ्स में मिस्टेक हुई हैं, उनसे आपको सीखना है और हमेशा आगे बढ़ते चले जाना है। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखेंगे क्या पढ़ना है, है और क्यों पढ़ना है। वोल्केनो आइसलैंड में वो काफ़ी, अ, दिनों से इरप्ट हो रहा है, ठीक है। अभी वो थोड़ा स्लो डाउन हुआ है, बट ये चांस है कि उसके आसपास के भी जो, जो वेंट है वो ओपन हो जाएंगे और वोल्केनो आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे इम्पॉर्टेंट है टाइप्स ऑफ वोल्केनोज। आज के न्यूज़पेपर जो न्यूज़ है ये वाली, उसमें यही दिया गया है। भारतीय न्याय संहिता, नए कानून आए हैं, नए बदलाव आए हैं, जिसे कहा जा रहा है कि जो आईपीसी, जो आईपीसी था, ठीक है, उसे हटा के ये नए कानून लेके आए गए हैं। इसे कहा जा रहा है कि ये जो, अ, मेंटालिटी थी, अ, मतलब मेंटालिटी थी एक, एक स्लेवरी की, उससे हम बाहर निकले हैं, ठीक है। New bill on election commission बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके प्रोविजंस याद करना इंपॉर्टेंट है, लोकसभा में पास हुआ है। स्टार्ट करेंगे पहली न्यूज़ से। What are volcanoes and why do they keep erupting in Iceland, ठीक है। ये आई, ये, आ, मतलब आइसलैंड का एक वोल्केनो है जो बहुत स्लोली स्लोली इरप्ट करने में लगा हुआ है। Lava flows from a volcano is Iceland, ये मतलब थोड़ा स्लो डाउन हुआ है, बट इंडियन, आ, जो सॉरी आइसलैंड मेट्रोलॉजिकल ऑफिस के हिसाब से जो और वहाँ के जो हॉटस्पॉट हैं, ठीक है, और वेंट हैं जो, वो भी इरप्ट होने वाले हैं, ठीक है। अब देखते हैं वोल्केनोस क्या है। वोल्केनो से रिलेटेड मैंने ये वाला टॉपिक आपको काफ़ी बार पढ़ाया है। वोल्केनो क्या होता है, हमारी एस्थेनोस्फीयर में एक होती है सबसे बड़ी, स-, सबसे ऊपर लिथोस्फेरिक प्लेट, ठीक है, जिसे क्रस्ट कहते हैं। इससे नीचे थोड़ा सेमी सॉलिड में मिलता है मैग्मा, ठीक है, सेमी सॉलिड में मिलेगा मैग्मा, इसे कहते हैं एस्थेनोस्फेयर। ठीक है, इस एस्थेनोस्फेयर को, मतलब इस एस्थेनोस्फेयर में पाई जाने वाले मैग्मा में, ज़मीन के अंदर है तो उसे मैग्मा कहते हैं, वो अगर वोल्केनो से बाहर आया है तो उसे लावा कहेंगे। ठीक है, अब ये जो इस एस्थेनोस्फेयर में जो ला-, जो मैग्मा है, इसे अगर कहीं से बाहर आने का सोर्स मिलता है, ठीक है, तो ये बाहर इरप्ट होता है और ये एक कोन की शेप बाहर ले लेता है और यहाँ से इसका इरप्शन होता है। ठीक है, they are formed when material liquid rock, liquid rock magma क्या है, वही लिक्विड रॉक है। ठीक है, ये अंदर, ये एस्थेनोस्फेयर में जाएगी रॉक तो वो लिक्विड बन जाएगी, और एस्थेनोस्फेयर से बाहर आ रही है यानी कि लावा के फॉर्म में बाहर आ रही है तो इग्नियस रॉक होती है, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक, वो सब यहीं से ओरिजिनेट हो रही हैं। ठीक है, when it breaks through the surface, ashes, gases, अब जब ये बाहर आता है तो ये कुछ अपने साथ राख लेके आता है और बहुत सारे गैसेस लेके आता है, for example sulphur dioxide. The rise of magma can takes place in three different ways. तीन डिफरेंट वेज मैंने ये आपको पहले भी पढ़ाया है। जब वो, जब, अ, कॉन्टिनेंटल प्लेट्स होती हैं उसमें जब टकराव होता है, एक तो पैरेलल टकराव होता है जब वो आपस में <clears throat> थोड़ी सी घिसती हैं, थोड़ी ऊपर नीचे जाती हैं, ठीक है, एक ये वाला होता है। नेक्स्ट होता है कि जब, अ, दो प्लेट्स आपस में टकराती हैं, चाहे वो कॉन्टिनेंटल ओशनिक, अ, ये टकराव हो या कॉन्टिनेंट टू कॉन्टिनेंट टकराव हो। मैंने आपको, अ, पढ़ाया है, अ, Pacific ring of fire. Pacific ring of fire में क्या है, पैसिफिक ओशन टकरा रहा है, ठीक है, पैसिफिक ओशन टकरा रहा है यहाँ के कॉन्टिनेंट से, ठीक है। पैसिफिक ओशन टकरा रहा है का मतलब है कि उसकी प्लेट जो नीचे का बेस है ना वो टकरा रहा है। अब ये टकराएगा तो क्या होगा, दो प्लेट्स जब आस, जब आपस में टकराती हैं तो, अ, जो हल्की वाली होती है वो ऊपर उठ जाती है और जो, जो भारी वाली होती है वो नीचे धंस जाती है। नीचे धंस जाएगी तो यहाँ से मैग्मा को, वोल्केनो को, जो मैग्मा है उसे बाहर आने का एक पाथ, एक रास्ता मिल जाएगा। ठीक है, ये समझना इम्पॉर्टेंट है, बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट है ज्योग्राफी का। ठीक है, next plate moves towards each other. अभी जो मैंने आपको बताया कि जब प्लेट आपस में एक दूसरे के करीब आके टकराती हैं।
ठीक है, थर्ड है हॉटस्पॉट से। ठीक है, थर्ड वाला कौन सा है? हॉटस्पॉट, यानी कि कुछ ऐसे हॉटस्पॉट हैं जहाँ से मैग्मा इरप्शन के काफ़ी चांसेस होते हैं या काफ़ी सालों से वो इरप्ट होता रहा है। आइसलैंड में क्या है, एक तो वहाँ पे प्लेट्स भी टकरा रही हैं और आइसलैंड एक हॉटस्पॉट के भी पास है। ठीक है, हॉटस्पॉट का क्या है, जैसे कि अपना रीयूनियन हॉटस्पॉट देखते हैं, जब इंडिया गोंडवाना लैंड की तरफ से जब यूरेशिया की तरफ मूव कर रहा था, ठीक है, ये यहाँ पे समझना ज़रूरी है। जब इंडिया गोंडवाना लैंड की तरफ से जब यूरेशिया की तरफ मूव कर रहा था तो पड़ा था एक रीयूनियन हॉटस्पॉट, बीच में एक रीयूनियन हॉटस्पॉट पड़ा। जब इंडिया इससे गुजरा तो क्या हुआ, वोल्केनोज आए, लावा बहे। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है, जो वेस्टर्न घाट आप ऊपर उठता हुआ देखेंगे ना, वो इसी का एक पार्ट है। ठीक है, उसके पीछे मैग्मा ही है, यानी कि जब ये रीयूनियन हॉटस्पॉट से गुजर रहा था अपना इंडिया, तो ये वाली जो प्लेट है जो नीचे समुद्र के अंदर है, ठीक है, नीचे समुद्र के अंदर वाली प्लेट जो है वो धंस गई। अभी जो डूबी हुई है, ये आपको शायद आ, समझने में थोड़ी दिक्कत हो रही हो, ये इंडिया की ये वाली प्लेट ना, कॉन्टिनेंटल शेल्फ आप देखेंगे कि वेस्टर्न कोस्ट की ज़्यादा चौड़ी है। ठीक है, यहाँ पे आप कॉन्टिनेंटल शेल्फ देखेंगे तो चौड़ी है। वो क्यों है चौड़ी? क्योंकि जब इंडिया गोंडवाना लैंड से यूरेशिया की तरफ जा रहा था तो बीच में पड़ा था रीयूनियन हॉटस्पॉट। रीयूनियन हॉटस्पॉट ने इसके ऊपर की प्लेट को तोड़ के समुद्र के अंदर डुबो दिया। ठीक है, तभी आपको यहाँ पे वेस्टर्न पहाड़ी ऐसे बहुत ऊंची ऊंची मिलती है एज़ कंपेयर टू ईस्टर्न घाट। ठीक है, ये चीज़ समझनी ज़रूरी है। तो ये था एक हॉटस्पॉट के बारे में। एक होते हैं mid oceanic ridges. Mid oceanic ridges होती है जैसे कि जो ओशनिक प्लेट है, ठीक है, वो आपस में दूर जा रही है, ठीक है, दूर जा रही है, एक दूसरे से दूर जा रही है, तो क्या होगा, यहाँ से भी वोल्केनो को निकलने का पाथ मिल जाता है। अब आइसलैंड के साथ ये है कि Iceland is located between Eurasian and North American tectonic plates. ठीक है, जिस वजह से यूरेशिया और नॉर्थ अमेरिकन टेक्टोनिक प्लेट्स के बीच में जो टकराव हो रहा है उस वजह से वोल्केनो भी आ रहे हैं और वो हॉटस्पॉट के भी पास है। ठीक है, अब टाइप ऑफ वोल्केनोज देखेंगे। पहले दिखता है यहाँ पे शील्ड वोल्केनो। शील्ड वोल्केनो में विस्कोसिटी काफ़ी कम रहती है, यानी कि उसका बहना थोड़ा ज़्यादा रहता है। ठीक है, ज़्यादा अच्छे से, मतलब ज़्यादा फ्लूइड होता है, वो ज़्यादा बह सकता है। अब खुद ही देखिए कि अगर हम शहद बहाएंगे, ठीक है, यहाँ से हमने शहद बहाया, ठीक है, शहद की अगर विस्कोसिटी ज़्यादा है, ठीक है, अगर विस्कोसिटी ज़्यादा है यानी कि शहद में गाढ़ापन ज़्यादा है तो क्या होगा, वो बहेगा नहीं। ठीक है, वो, वो मतलब बहेगा नहीं, वो ऐसे रहेगा पूरा, थोड़ा थोड़ा ही बाहर आएगा, धीरे धीरे बहेगा। ठीक है, जिस वजह से कॉम्पोजिट वोल्केनो बनते हैं। बट यहाँ पे बात हो रही है शील्ड वोल्केनो की, इसका मतलब वो काफ़ी दूर तक लावा जा सकता है और एक शील्ड सी बना देता है, ये एक शील्ड टाइप बना रहा है। ठीक है, These volcanoes are mostly made up of basalt. याद रखना है, ज़्यादातर ये वाले वोल्केनोज बेसॉल्ट से बने होते हैं। Lava that is moving upward does so in fountain form and emanates then cone at vent top that develops into a cinder cone. जैसे कि Hawaiian shield volcano. Composite volcano क्या होता है, इसमें कॉम्पोजिट का मतलब है अ टाइप ऑफ मिक्सचर। यहाँ पे क्या हो रहा है, कॉम्पोजिट वोल्केनो ज़्यादातर होता है जहाँ पे विस्कोसिटी ज़्यादा होती है। विस्कोसिटी ज़्यादा है इसका मतलब तो ये थोड़ा पास पास ही बह पाएगा, ज़्यादा दूर नहीं बहेगा, और जितना ये बहेगा उतना वोल्केनो ऊंचा होता जाएगा। ठीक है, इन वोल्केनोज की हाइट थोड़ी ज़्यादा होती है। अब कॉम्पोजिट का मतलब यहाँ पे क्या है, वोल्केनो आया, लावा गिरा, ठीक है, अब इसने ऐश, ऐश भी छोड़ी है, गैसेस भी छोड़ी है। अब एशेज जब सेटल डाउन होंगी तो वो इसी के ऊपर गिरेंगी, एक लेयर बन जाएगी। फिर ये कुछ दिनों बाद या कुछ महीनों बाद ये, ये फिर से एरप्ट हुआ, ठीक है, फिर से इसने लावा छोड़ा, फिर से इसने एशेज जो राख है वो छोड़ी आसमान में, और वो फिर से जो राख है वो सेटल हुई उसी वोल्केनो के ऊपर। ठीक है, तो ये ऐसे बनता है composite volcano. Large quantity of pyroclastic material and ashes find their way to the ground along with the lava, यानी कि लावा के साथ साथ एशेज भी उसके ऊपर जमने लग जाती हैं। ठीक है, जैसे कि मयोन वोल्केनो फिलीपींस में, Mount Fuji in Japan, Mount Rainier in Washington, ये सारे कॉम्पोजिट वोल्केनोज के एग्जाम्पल पाए जाते हैं। मेजर कॉम्पोजिट वोल्केनोज कहाँ मिलते हैं? Ring of fire, Pacific ring of fire जो मैंने अभी समझाया, पैसिफिक ओशन वहाँ के कॉन्टिनेंट से लग रही है तो जिस वजह से वहाँ पे वोल्केनोज देखे जाते हैं। विस्कोसिटी हाई है, इरप्शंस हाई है, जिस वजह से वहाँ पे कॉम्पोजिट वोल्केनो ज़्यादा देखे जाते हैं। बात करेंगे कैल्डेरा की। कैल्डेरा वो वोल्केनोज होते हैं जो काफ़ी एक्सप्लोजिव होते हैं। जैसे कि एक लावा बाहर आ रहा था, ठीक है, अब बीच में उसके रास्ते में कुछ अटक गया, कुछ एशेज अटक गई या कुछ गैस ने इसका वेंट को, इसके वेंट को बंद कर दिया, फिर भी जो लावा है वो अंदर से तो पुश करेगा बाहर, ठीक है, बाहर आने के लिए। अब ये लावा जो, अ, सिंडर होता है, सिंडर कुछ नहीं है, ये लावा का ऊपर वाला कोन है, ठीक है। अब जब ये लावा अंदर से पुश करेगा तो सिंडर ब्लास्ट हो जाता है, ठीक है, ब्लास्ट हो जाता है और एक बहुत गहरा, अ, एक स्पेस बना देता है जिसे कैल्डेरा कहा जाता है। ये देखिए कैल्डेरा, यहाँ पे लेक बन गई है, इसे वोल्केनिक लेक कहते हैं, ठीक है, कैल्डेरा कहते हैं, लेक कहते हैं इसे, ठीक है, क्योंकि इसमें पानी का जमाव हो गया। ये कुछ नहीं है, इसका बहुत एक्सप्लोजिव एरप्शन हुआ है जिस वजह से इसका जो ये अंदर वाला पार्ट है ना, ये टूट गया और बाहर की तरफ उड़ गया, ठीक है। ये most explosive volcanoes of the earth में से होते हैं। When they erupt they incline to collapse on themselves, यानी कि उनका जो सिंडर है, अभी बताया मैंने, जो कोन है लावा का, वोल्केनो का, वो अपने आप फूट जाता है और ये एक बहुत, अ, बड़ी सी खाई, खाई, अ, रूप में बना देते हैं, ठीक है। चीज़ें समझनी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि अगर आप कोई सब्जेक्ट पढ़ते हैं ना, उसका आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। Flood basalt provinces, flood, uh, basalt provinces क्या होता है? थिक बेसॉल्ट लावा फ्लोज होता है ये, जो बहुत दूर दूर तक फैलता है। जैसे कि अपना डेक्कन प्लेट्यू देखेंगे महाराष्ट्र में, वो बहुत दूर तक फैला हुआ है, ठीक है। वो भी क्या है, फ्लड बेसॉल्ट प्रोवियंसेस है। Flood basalt, uh, provinces volcanoes discharge highly fluid lava that flows for long distances. Highly fluid होता है, विस्कोसिटी कम होती है, ठीक है, गाढ़ापन कम होता है, फ्लूइडिटी ज़्यादा होती है, जिस वजह से वो काफ़ी दूर तक, अ, बह के चले जाते हैं। मिड ओशनिक रिजेस देखेंगे, वही जो मैंने अभी बताया कि जो अटलांटिक ओशन में टू प्लेट्स आपस में दूर हो रही हैं, आपस से दूर हो रही हैं, ठीक है, तब भी वोल्केनो को यहाँ पे आने का एक मौका, जो लावा है यहाँ पे आने का एक मौका मिल जाता है, ठीक है। ये समुद्र का पार्ट है, ये ऊपर पानी है, नीचे जो बेड होता है ना, समुद्र का बेड, वहाँ की जो प्लेट है वो दूर जा रही है एक दूसरे से, जिस वजह से लावा बाहर आ रहा है। Central region of this ridge gets frequent eruptions. जो ये सेंट्रल रीजन है, क्योंकि देखिए ये जब लावा आया है तो ये काफ़ी सारी परतें इधर छोड़ेगा, जो ये वाली सबसे कोनों कोनों वाली परतें होती है ना, ये ओल्ड पर, ओल्ड परतें होती हैं। आप खुद ही इमेजिन करिए कि आपने कोई चीज़ ऐसे बहाई, फिर से आपने ऐसे कोई चीज़ बहाई, शहद बहाया, ठीक है। अब ये वाला जो शहद है, ये वाला तो पुराना शहद हो गया, ये वाला जो आपने नया नया शहद बहाया है, ये नया शहद, इसे ओल्ड, यहाँ पे, अ, यहाँ पे न्यू रॉक्स पाई जाती हैं और इन कोनों में ओल्ड रॉक्स पाई जाती हैं, ठीक है, ओल्ड वोल्केनिक रॉक्स पाई जाती हैं।
ठीक है, तो ऐसे ही करते न्यूज़पेपर के आपने सिर्फ वोल्केनो को नहीं पढ़ा कि हाँ यहाँ पे इरप्ट हुआ है, बट उसे अच्छे से कवर किया अपने बेसिक कॉन्सेप्ट्स को, को रिवाइज करने के लिए या बेसिक कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए। ठीक है, इसे कहते हैं एक्चुअल में newspaper analysis. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे आईपीसी टू बीएनएस, यानी कि भारतीय न्याय संहिता आ गया है अब, अब ठीक है, जो लोकसभा में पास कर दिया गया है। अब यहाँ पे कुछ ऑफेंसेस जोड़े गए हैं, कुछ हटाए गए हैं, ठीक है, कुछ में चेंजेस लाए गए हैं। ये इंपॉर्टेंट है आपके प्रीलिम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है एंड मेंस इंटरव्यू के लिए तो है ही। न्यू ऑफेंसेस क्या है? Promise to marry. Promise to marry यानी कि, अ, मतलब शादी का भरोसा करके जो, अ, सेक्सुअल रिलेशंस इस्टेब्लिश करता है उसके खिलाफ अब कार्यवाही की जाएगी, वो अब पनिशेबल ऑफेंस होगा। ठीक है। BNS introduces clause 69 that seems to op-, ostensibly tackle the love jihad, especially love jihad को टैकल करने के लिए ये प्रावधान, ये कानून लाया गया है। इस कानून के तहत जो अपनी आइडेंटिटी छुपा के, जो शादी का भरोसा रख के, भरोसा करके, ठीक है, करवा के जो सेक्सुअल रिलेशंस इस्टेब्लिश करते हैं, वो चाहे कंसेंसुअल हो, ठीक है, वो पनिशेबल होगा। ये बात ध्यान रखनी है इसमें। Essentially criminalizes consensual sexual activity too, यानी कि कंसेंट से हुआ है, जहाँ पे लड़की को भरोसा रहता है कि ये मुझसे शादी करेगा, ठीक है, वो एक पनिशेबल ऑफेंस है, उसमें 10 साल के लिए सज़ा हो सकती है और भारी जुर्माना भरना, अ, भरना पड़ सकता है। यहाँ पे डिसाइटफुल मीन्स भी लिखा है, सिर्फ, अ, शादी का भरोसा नहीं, यहाँ पे जॉब का भरोसा भी दिया गया है। ठीक है, प्रमोशन, मैं प्रमोशन दूंगा, एम्प्लॉयमेंट दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे या फिर शादी, अ, की, अ, मतलब करी जा रही है बाय, अ, सप्रेसिंग आइडेंटिटी, खुद की आइडेंटिटी को यहाँ पे छुपा के, वो सारे पनिशेबल ऑफेंसेस हैं, ये इस बात का ध्यान रखना है। मॉब लिंचिंग, ये वीडियो, अ, स्पेशली जो ये न्याय वाली वीडियो है ना, ये काफ़ी, अ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करनी है ताकि हर उस लड़की को पता चले कि उसके अधिकार और नए कानून क्या है। ठीक है, नेक्स्ट है यहाँ पे मॉब लिंचिंग का। मॉब लिंचिंग में क्या हो रहा है कि अगर पाँच, अ, या पा-, मतलब पाँच या पाँच से ज़्यादा लोग मिलके अगर किसी को मारते हैं, specially on the basis of race, caste, community और पर्सनल बिलीफ। पर्सनल बिलीफ यहाँ पे रिलीजन की बात कही जा रही है या कुछ भी जो बिलीव है, ठीक है, अगर उसके बेसिस पे पाँच या पाँच से ज़्यादा लोग मिलके किसी को मारते हैं तो वो मॉब लिंचिंग का केस होगा। ठीक है, उसमें पनिशमेंट, उसमें पनिशमेंट मिलेगी जो लाइफ इम्प्रिजनमेंट तक, यानी कि आजीवन कारावास का प्रावधान है। ठीक है, डेथ की भी पनिशमेंट है अगर इसमें, अगर मॉब लिंचिंग काफ़ी बड़े रूप में हुई हो तो। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, पहली बार इसे ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के आ, मतलब पहली बार न्याय में, न्याय संहिता में ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को भी इंक्लूड किया गया है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम होता है जो ऑर्गेनाइज्ड तरीके से हो, ठीक है, उसमें सोशल नेटवर्किंग चाहिए होती है। ठीक है, अगर ऐसा कोई क्राइम होता है तो वो <clears throat> पनिशेबल होगा। इसमें पेटी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम को भी इंक्लूड किया गया है, जैसे कि चोरी करना, चेन चेन खींचना, चीटिंग करना, आ, मतलब अनऑथराइज्ड सेलिंग ऑफ टिकट्स हो रहा है, गैम्बलिंग हो रही है, जुए में सट्टा लगाया जा रहा है, selling of public examination of question papers. ठीक है, आप जो पब्लिक एग्जामिनेशंस होते हैं अगर उसके क्वेश्चन पेपर सेल किए जा रहे हैं तो क्या होगा, ये पनिशेबल ऑफेंसेस है। इसमें कम्युनिटी सर्विस जैसा भी प्रावधान है कि आपको इतने साल की सज़ा मिलेगी जिसमें आपको समाज की आ, समाज की सेवा करनी होगी। ठीक है, अब यहाँ पे जो चीटिंग होती है ना कि ये वाला पेपर लीक हो गया, वो वाला पेपर लीक हो गया, पेपर अपने आप लीक नहीं होता। ठीक है, घूस लेके पेपर को बाहर भेजा जाता है, तो वो भी यहाँ पे पनिशेबल ऑफेंस है। ठीक है, यहाँ पे टेररिज्म को भी इंक्लूड किया गया है इस बार। Importing large part of language in defining terrorism activities from stringent unlawful activities, uh, uh, Atrocities Prevention Act, यानी कि uh, जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ होती है ना, उस वाले कानून से काफ़ी सारे इसमें वर्ड्स लिए गए हैं, uh, मतलब जो आतंकवाद होता है उसे डिफाइन करने के लिए। ठीक है, टेररिज्म से रिलेटेड अगर कुछ होता है या अ पर्सन और अ ग्रुप ऑफ पर्सनस अगर ऐसा कुछ करते हैं, कुछ आतंकवादी या कुछ इलिसिट एक्टिविटीज़ में जो नेशन की, लोगों की सिक्योरिटी एंड इंटीग्रिटी को हार्म करता है, तो वो टेररिज्म कहलाया जाएगा। ठीक है, इसमें सुसाइड जो अटेम्प्ट करते हैं ना, उनके खिलाफ भी इसे एक क्रिमिनलाइज, मतलब इसे क्रिमिनलाइज किया गया है। ठीक है, या तो जैसे कि पब्लिक, जैसे कि कहीं पे प्रोटेस्ट हो रहा है, ठीक है, पब्लिक ऑफिशियल आए, जो ऑफिशियल आए उन्होंने कहा कि हम कार्यवाही करेंगे, जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो विरोध कर रहे हैं, वो ये अगर कहें कि हम जान दे देंगे अपनी, हम आमरण भूख हड़ताल कर रहे हैं, तो वो एक पनिशेबल ऑफेंस है। यानी कि आप सुसाइड का बहाना देके, सुसाइड का एक रीज़न देके कि मैं सुसाइड कर लूँगा, आप डरा या धमका नहीं सकते किसी पब्लिक ऑफिशियल को उसकी ड्यूटी करने से या ड्यूटी ना करने से।
ठीक है, इसमें डराया धमकाया नहीं जा सकता सुसाइड का रीज़न देके। कुछ डिलीट किए हैं अननेचुरल सेक्सुअल ऑफेंसेस, जैसे कि होमोसेक्सुअलिटी को पहले एक क्रिमिनल, एक, एक क्रिमिनल एक्टिविटी माना जाता था, बट वो अब डिलीट कर दी गई है क्योंकि 2018 में खुद ही, अ, सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि, अ, होमोसेक्सुअलिटी क्रिमिनलाइजेशन नहीं है, उसे डीक्रिमिनलाइज किया था। ठीक है, इसीलिए वॉली, अ, जो ये वाला जो प्रावधान है, आ, मतलब आईपीसी का, उसे डिलीट कर दिया। एडल्ट्री, एडल्ट्री वैसे भी सुप्रीम कोर्ट कहती है कि, अ, एक क्राइम नहीं है, तो इसे भी <clears throat> नहीं इंक्लूड किया भारतीय न्याय संहिता में। ठग, यहाँ पे ठग क्या है? सेक्शन 310 क्रिमिनलाइजेस, और ये आईपीसी का सेक्शन है 310, criminalises those who have been habitually associated with any other or others for purpose of committing robbery, child stealing by means of accompanied with mu-, with murder, उसे ठग कहा जाएगा। बट ये वाला प्रोविज़न ओमिट कर दिया गया क्योंकि ये ब्रिटिशर्स लेके आए थे ट्राइब्स के खिलाफ, जो, जो ट्राइबल एरियाज होते हैं ना, उनके ब-, मतलब उन ट्राइब्स के खिलाफ ये वाला कानून लेके आए थे। <clears throat> ठीक है, तो ये वाला भी ओमिट कर दिया गया। यहाँ पे जनरल न्यूट्रल, अ, जेंडर न्यूट्रलिटी इस्टेब्लिश करने की बात कही जा रही है क्योंकि अगर यहाँ पे इलिसिट इंटरकोर्स विद गर्ल माना जाता था पहले, अब चाइल्ड हो गया है। ठीक है, has been made gender neutral, यहाँ पे जेंडर न्यूट्रल बना दिया गया है। इन सारे प्रावधानों को याद करना, समझना ज़रूरी है। ठीक है, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि रिसेंटली भारतीय न्याय संहिता आया है जिसमें कुछ बड़े कानूनों में बदलाव किए गए, कुछ कानून का मेंशन कीजिए और बताइए कि उसके क्या ड्रॉबैक्स एंड, अ, वो अच्छा काम क्या कर सकता है देश में। ठीक है, उसके लिए पहले ये ज़रूरी होना चाहिए कि आपको कानून कम से कम पता हो कि कौन-कौन से कानून में चेंजेस आए हैं। For the offences dealing with kidnapping of minors, minors यहाँ पे पहले, अ, 16 साल होता था मेल के लिए, 18 साल होता था फीमेल के लिए, बट अब यहाँ पे दोनों के लिए 18 साल कर दिया गया है कि जो 18 साल से नीचे है वो माइनर होगा। अगर माइनर की किडनैपिंग होती है, ठीक है, तो वो एक ऑफेंस होगा। माइनर यहाँ पे सिर्फ गर्ल की बात नहीं कही जा रही है, यहाँ पे बॉय को भी इंक्लूड किया गया है। ये एक जेंडर न्यूट्रल बना दिया गया है ये वाला लॉ। <clears throat> ठीक है, for adult offence of outraging modesty of women, यानी कि वुमेन की डिग्निटी को अगर कोई हार्म पहुंचाता है ठीक है, उसे भी जेंडर न्यूट्रल बना दिया गया है, यानी कि यहाँ पे वुमेन को भी बुक किया जा सकता है। ठीक है, वुमेन अगर मेल, अ, की मॉडेस्टी को नुकसान पहुँचाती है तो, उसकी डिग्निटी को नुकसान पहुँचाती है तो यहाँ पे वुमेन को भी, अ, चार्ज किया जा सकता है, पनिशमेंट दी जा सकती है। ठीक है, ये वाले कुछ कानून हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, जो जेंडर न्यूट्रल होने ज़रूरी है। कि माना कि गर्ल्स के, अ, खिलाफ केसेस, बॉय, अ, अ, वुमेन के खिलाफ केसेस थोड़े ज़्यादा हैं, बट ऐसा नहीं है कि बॉय के साथ ये चीज़ें ना हो रही हों, ठीक है, मेन के साथ ये चीज़ें ना हो रही हों, इसीलिए कानून होना ज़रूरी है। अदर ट्वीक्स, यहाँ पे फेक न्यूज़ को इंक्लूड किया गया है। ठीक है, कि अगर हम, अ, किसी समाज में क्या हेट फैलाते हैं, घृणा फैलाते हैं, तो क्या होगा, इसमें फेक न्यूज़ का, न्यूज़ को भी इंक्लूड किया गया है। जो फेक न्यूज़ को स्प्रेड करेगा वो पकड़ा जाएगा। ठीक है, criminalises other among aspects causing dis-, disharmony of feeling of immunity और हेट्रेड और इल विल बिटवीन कम्युनिटीज़। ठीक है, बी एन एस ने इंट्रोड्यूस किया है मिसलीडिंग इंफॉर्मेशन को क्रिमिनलाइज किया गया है यहाँ पे। ठीक है, जब ये बिल रखा गया था लोकसभा में तो अमित शाह ये कह रहे थे कि, अ, हमने सेडिशन को हटा दिया, बट यहाँ पे राजद्रोह की बजाय बस देशद्रोह वर्ड लेके आए हैं। तो सेडिशन अभी भी, जो सेडिशन का कानून है वो अभी भी एग्जिस्ट करता है। सेडिशन में वो लोग आएँगे जो फाइनेंशियल कुछ एड दे रहे हैं ऐसे, अ, इंस्टीट्यूशंस को जो सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज़ का बढ़ावा देते हैं। जैसे कि खालिस्तानी इश्यू जो है उसे एड मिलती है। ठीक है, बिना एड के आप किसी ग्रुप को किसी पर्टिकुलर काम के लिए ऑर्गेनाइज नहीं कर सकते। एड चाहिए होती है उसके लिए, फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए होते हैं। ठीक है, वो एड जो दे रहा है वो सेडिशन में इंक्लूड किया गया है। अगर कोई सेपरेटिस्ट एक्टिविटीज़ या feeling of, of separatist activities को अगर एनकरेज करता है तो उसका पनिशेबल, ये, ये पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा। ठीक है, यहाँ पे डेथ और इम्प्रिजनमेंट ऑफ लाइफ दोनों यहाँ पे का, दोनों, अ, प्रावधान यहाँ पे रखे गए हैं सज़ा के, दंड के। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है। ये वाला ऐसे नहीं है कि मैं आपको पहली बार पढ़ा रही हूँ। जब ये बिल इंट्रोड्यूस किया गया था ना, मैंने आपको तभी भी ये बहुत होलिस्टिकली कवर कराया था।
ये चीज़ पढ़नी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे bill on appointment of chief election commission commissioner and election commissioners passed. यहाँ पे क्या हो रहा है, अपॉइंटमेंट के, अपॉइंटमेंट से रिलेटेड जो प्रोविजंस हैं उसे चेंज किए गए हैं। बिल का नाम सबसे पहले याद रखना है कौन सा है, election commissioners appointment conditions of service and term and term of office bill 2023। Bill provides for panel, एक पैनल होगी, एक कमेटी होगी जिससे चीफ इलेक्शन कमिश्नर को या इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट किया जाएगा, ठीक है। उसमें कौन होंगे, पीएम होंगे, लीडर ऑफ अपोजिशन होंगे या चीफ, सॉरी, कैबिनेट मिनिस्टर। यहाँ पे पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया भी थे, अब यहाँ पे कैबिनेट मिनिस्टर आ गए हैं जो प्रपोज करेंगे पीएम। पीएम बताएँगे कि हमारी तरफ से ये कैबिनेट मिनिस्टर आएगा पैनल में, ठीक है। The bill was in line with the Supreme Court's direction. यहाँ पे बोला गया है कि जो बिल है <clears throat> वो सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के साथ जाता है, उनकी गाइडलाइंस, उनकी डायरेक्शन के विरुद्ध नहीं जाता। डायरेक्शन क्या कहती है कि जब तक कोई कानून ना बने तब तक तीन मेंबर कमेटी अपॉइंट करेगी इलेक्शन कमिश्नर्स को, चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स को, PM, leader of opposition in Lok Sabha and chief justice of India. अब जब कानून आ गया है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को हटा के कैबिनेट मिनिस्टर अपॉइंटेड बाय और प्रपोज्ड बाय पीएम को रखा जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला था कि सिर्फ ऐसा ना हो कि सिर्फ प्रेसिडेंट की एडवाइस पे चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स को अपॉइंट कर लिया जा रहा है, नहीं, तीन मेंबर्स ऑफ कमेटी अपॉइंट करेंगे, PM, leader of opposition and chief justice of India. अब क्या है, PM, leader of opposition and PM, leader of opposition and cabinet minister proposed by PM, ठीक है। लॉ बनने के बाद लॉ मिनिस्टर यहाँ पे एक शॉर्टलिस्ट करेंगे फाइव कैंडिडेट्स की of chief election commissioners and election commissioners की, ठीक है। तब ये जो थ्री मेंबर कमेटी बनेगी ना, जो पैनल बनेगा, ये उन्हें चूज़ करेगा। अगर कोई लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है, जैसे कि 2014 के बाद अपोजिशन की ये हालत रही है, स्पेशली कांग्रेस की, कि वो 10% ऑफ सीट्स भी नहीं हासिल कर पाए, ठीक है। अगर ऐसा रहा कि कोई लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं है तो जो सिंगल लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी के लीडर होंगे, ये बात ध्यान रखनी है, सिंगल लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी के जो लीडर होंगे वो डीम्ड कहलाए जाएँगे लीडर ऑफ ऑपोजिशन। ये छोटी-छोटी बातें याद रखनी ज़रूरी हैं। Chief election commissioners and election commissioners की सैलरी किसके इक्वल होगी? सुप्रीम कोर्ट के जज की।
बिल प्रोटेक्ट करता है किसे? चीफ इलेक्शन कमिश्नर्स को और कमिश्नर को और इलेक्शन कमिश्नर्स को कि वो जब वो अपनी ड्यूटीज़ को चार्ज कर रहे हैं, मतलब डिस्चार्ज कर रहे हैं, उसमें कोर्ट का इंटरवेंशन नहीं होगा। ठीक है। Another amendment now part of bill that it's clear clear that CEC shall not be removed from their office expect except like manner in which the grounds of a judge of a Supreme Court, यानी कि तब तक रिमूव नहीं किया जाएगा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को या इलेक्शन कमिश्नर्स को जब तक वो ग्राउंड नहीं मिलेगा जिस ग्राउंड पे सुप्रीम कोर्ट के जजेस को हटाया जाता है या रिमूव किया जाता है। ठीक है, ये बातें ध्यान रखनी है। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर, कमिश्नर या फिर इलेक्शन कमिश्नर्स ये किसकी रैंक के होंगे? Equivalent to the rank of secretary. Secretary के रैंक के होंगे तभी इन्हें अपॉइंट किया जाएगा। आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। ऐसे करते हैं न्यूज़पेपर का एनालिसिस कि आपने होलिस्टिकली एनालाइज किया, उसे समझा अच्छे से। सुपरफिशियल अगर पढ़ पढ़ के छोड़ देंगे तो वो 15 मिनट्स में कंप्लीट हो जाएगा, फिर ऐसे में तो न्यूज़पेपर उठाना भी वेस्ट हुआ। आपको क्या करना है, उसे डीपली एनालाइज करना है अपने prelims, mains and interview point of view से। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन के पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। ये आपको आज के आज ही नोट कर लेना है ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हों जो एग्जाम के दो दिन पहले भी रिवाइज किए जा सके। पीडीएफ्स के पीछे नहीं भागना है, ये पीडीएफ आज खुलनी चाहिए और आज ही बंद हो जानी चाहिए। ठीक है, तो मिलते हैं कल। Thanks for watching, thank you so much.